Samsung Galaxy S21 Ultra ये जो स्मार्टफोन है ये एपिक फीचर्स के साथ में आता है और ख़ास करके एक फीचर है जिसने मुझे सबसे ज़्यादा इम्प्रेस किया है, वो है 100x स्पेस जूम। अब इसमें ऐसा है कि सैमसंग ने पहली बार डुअल टेलीफोटो लेंसेज का उपयोग किया है, जिससे ये जो 100x जूम है ये सैमसंग अचीव कर पा रहा है। इसके अलावा जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी इम्प्रेसिव है। लेकिन एक ख़ास चीज़ है जिसने मुझे सबसे ज़्यादा इम्प्रेस किया है इस 100x स्पेस जूम में, और वो चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपने कभी जूम फीचर का उपयोग किया होगा, चाहे वो स्मार्टफोन में हो या फिर डिजिटल कैमराज में हो। जब कभी आप जूम करते हैं और ख़ास करके फुल जूम में रहते हैं तो एक चीज़ मेंटेन करना बहुत ही मुश्किल हो जाती है। वैसे I am sure आप में से काफ़ी लोग ये समझ गए होंगे कि वो चीज़ क्या है। उसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। फिलहाल मून शॉट ट्राई करते हैं। Samsung Galaxy S21 Ultra ये 100x स्पेस जूम के साथ में आता है, तो स्पेस की तरफ जूम करते हैं और जो मून है उसे शूट करने की कोशिश करते हैं। देखते हैं कि ये जो स्मार्टफोन है मून को किस प्रकार से कैप्चर कर सकता है। ये वाला नहीं, असली वाला। देखते रहिए। Samsung Galaxy S21 Ultra 5G smartphone, इसका जो कैमरा है काफ़ी इंप्रेसिव है, एपिक लेवल का है। और जैसा कि मैंने आपको बता दिया, सैमसंग ने पहली बार इसमें दो टेलीफोटो लेंसेज का उपयोग किया है। एक lens 3x optical zoom support करता है और जो दूसरा लेंस है वो 10x ऑप्टिकल जूम सपोर्ट करता है। ऑप्टिकल जूम जो है ये एक तरह से आपको ट्रू जूम आउटपुट देता है विदाउट एनी लॉसेज। लेकिन एक बार डिजिटल जूम आ जाता है, ऑप्टिकल जूम के बाद डिजिटल जूम एक्टिवेट हो जाता है, तो जो डिजिटल जूम है उसकी जो क्वालिटी है वो उस लेवल की नहीं होती है जो कि आपको ऑप्टिकल जूम में मिलता है। और आपने देखा होगा कि जितना आप ज़्यादा जूम इन करते हैं तो जो क्वालिटी है वो इतना शार्प नहीं होता है, खास करके इसलिए क्योंकि जो डिजिटल जूम है वो ऐसा करता है। अब ये जो डिजिटल जूम है ये बेसिकली सॉफ्टवेयर के ज़रिए होता है, एक तरह से ये नेचुरल प्रोसेस नहीं है। और क्योंकि इसमें डुअल टेलीफोटो लेंसेज का उपयोग किया गया है तो जो क्वालिटी है काफ़ी हद तक आपको क्लियर मिलती है। ये देखिए, मैं आउटडोर आ चुका हूँ और यहाँ पर मैं आपको एग्जैक्टली वो दिखाने वाला हूँ जो कि मुझे जो स्मार्टफोन है उसका जो कैमरा स्क्रीन है उस पर दिख रहा है। और ये देखिए, मैं जूम कर रहा हूँ, धीरे धीरे जो जूम है, जो एक्स लेवल है उसे मैं इंक्रीज़ करते जा रहा हूँ, मैक्सिमम 100x जूम। और वो जो खास चीज़ है जो कि जब आप 100x जूम करते हैं, और मुझे लगता है कि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और शायद मुझे लगता है कि आप में से काफ़ी लोग को समझ गए होंगे, और वो चीज़ है स्टेबिलिटी। जी हाँ दोस्तों, स्टेबिलिटी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपने कभी जूम लेंसेज ट्राई किया होगा, चाहे वो डिजिटल कैमराज में हो या फिर स्मार्टफोन में हो, और उसे फुल जूम कीजिए और फिर जो भी सब्जेक्ट पर आप टारगेट कर रहे हैं, आपकी नज़र है उस फुल जूम में, उसे मेंटेन करने की कोशिश कीजिए। बहुत ही मुश्किल है, खास करके अगर जो डिवाइस आप यूज़ कर रहे हैं उसमें स्टेबिलिटी ऑप्शन नहीं है तो बहुत ही मुश्किल है आपको उस सब्जेक्ट को 100 परसेंट जूम पर मेंटेन करना, फ्रेम में रखना। और इसके लिए काफ़ी लोग जो हैं ये ट्राइपॉड स्टैंड का उपयोग कर रहे हैं। यहाँ पर फ़िलहाल मैं कोई भी ट्राइपॉड स्टैंड का उपयोग नहीं कर रहा हूँ और जो स्टेबिलिटी है ऑसम है। मैंने इस प्रकार के जो Moon शॉट्स है दूसरे स्मार्टफोन्स के साथ में भी ट्राई किया है जो कि ज़्यादा जूम ऑप्शंस आपको देते हैं, लेकिन जब फुल जूम तक मैं पहुँच जाता हूँ तब जो ऑब्जेक्ट है जैसे कि Moon, उसे फ्रेम में रखना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो Moon है हंड्रेड एक्स पर कैसा बढ़िया दिख रहा है और जो क्रेटर्स हैं Moon पर, जो खड्डे हैं वो भी आपको दिख रहे हैं, बहुत ही क्लियरली दिख रहा है। और ये देखिए जो कैमरा है कितना स्टेबल है। मैं आपको फिर से बता दूं कि मैं किसी भी ट्राइपॉड स्टैंड का उपयोग नहीं कर रहा हूं। ये जो स्टेबिलिटी है ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाता है जब आप एक पर्टिकुलर जूम लेवल के पार पहुंच जाते हैं। तो तो ये जो Samsung Galaxy S21 Ultra 5G smartphone जो है, इससे आप बढ़िया जूम शॉट्स शूट कर पाएंगे बढ़िया स्टेबिलिटी के साथ में। स्टेबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये जो स्मार्टफोन है उस मामले में बहुत ही बढ़िया काम कर रहा है, एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस दे रहा है। दोस्तों आपको क्या लगता है, कैसा लगा ये Moon शॉट? कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए और ये भी बताइए कि इस प्रकार का जो जूम है hundred X zoom, space zoom, इससे आप किस प्रकार के शॉट्स को दूर से शूट करना चाहेंगे। इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और देखते रहिए।